साधना करने वाले भगवान के भक्त मौजूद हैं, भगवान की मौजूदगी बताने वाले कि भगवान हैं। कृष्णा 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 हे Ram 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 हे कृष्णा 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 पाहि माम। Ram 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 रक्षम माम। हे भगवान कृष्ण, मुझे आपकी शरण में लीजिए। हे भगवान Ram, आप मेरी रक्षा कीजिए। Ram भी वही है, कृष्ण भी वही है। Ram उन्हीं का नाम है जो परमेश्वर हैं, क्योंकि वो सभी को आनंद प्रदान करने वाले हैं, इसलिए उन्हें Ram कहते हैं। कृष्ण है जो सभी को आकर्षित करते हैं, सभी की अपनी, सभी को अपनी ओर खींचते हैं, अपनी शरण में लेने को बाहें फैलाए हुए हैं, उनका नाम कृष्ण है। आकर्षण है, परम आकर्षण। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। तो आइए आगे चलते हैं। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषं दिव्यम याति पार्थानुचिंतयन। हे पार्थ, हे पृथापुत्र, कुंती जी का नाम ही प्रथा, एक दूसरा नाम पड़ा है, क्योंकि पृथु महाराज के कोई संतान न होने से कुंती जी को, जो वसुदेव जी की बहन है, उनको गोद ले लिया था। तो पृथु महाराज की पालन पोषण में रहने वाली बच्ची का नाम प्रथा पड़ा, लोग प्रथा नाम से बुलाने लगे। तो यहाँ पर भगवान ने अर्जुन को पृथा पुत्र कहा कि हे पृथा पुत्र, अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना। अभ्यास कहते हैं प्रैक्टिस। प्रैक्टिस करने से ये तेरा मन अन्यत्र नहीं जाएगा।
भगवान गोविंद के Shri चरण कमलों में स्थिर हो जाएगा। अभ्यास करो अर्जुन। संत लोग ध्यान करते हैं, अभ्यास है। ध्यान करते ही आसन पर बैठते हैं, यम नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। भगवान की सेवा करना सबसे बड़ा अभ्यास है। भगवान की सेवा करते करते भक्त का मन प्रेम सहित भगवान के Shri चरण कमलों में अटक जाता है। फिर भगवान से अलग नहीं होना जानता, अलग नहीं होता, हो नहीं सकता कोशिश करने से भी। लाख तकलीफें, मृत्यु आके खड़ी हो तब भी नहीं, तब भी भगवान को ही याद करता है। बाकी तकलीफों में तो क्यों नहीं करेगा? अभ्यास योग युक्तेन। ध्यान करो अर्जुन, जो भी कुछ काम करते हो उसको भगवान के लिए करो। ध्यान करते हो, भजन करते हो, माला जप करते हो, या झाड़ू मारते हो भगवान के मंदिर में, या कोई गीता भागवत रामायण पढ़ते हो, ये ध्यानपूर्वक पढ़िए, करिए, अटेंटिवली। आप एकाग्र चित्त से उस काम में लग जाइए जो भगवान के लिए किया जा रहा है। जो भी काम आप कर रहे हैं उसको अटेंटिवली कीजिए और स्मरण रखिए कि मैं भगवान के लिए कर रहा हूं। चाहे आप दफ्तर में ड्यूटी दे रहे हो या खेतों में हल चला रहे हो, ट्रैक्टर चला रहे हो, मान लो हल्ला भी आजकल नहीं रहे, या अपने कपड़ों की प्रेस कर रहे हो, या रोटी बना रहे हो, या सब्जी बना रहे हो, या बच्चों को खिला रहे हो, या मार्केट प्लेस में बच्चों के साथ भ्रमण के लिए निकले हो, परचेजिंग के लिए निकले हो, सदैव भगवान गोविंद को याद कीजिए। इससे आपका प्योरिफिकेशन होगा, इससे आपके हृदय में भगवान का प्रेम भरेगा और आप पवित्र होंगे, आपकी भावना पवित्र होगी। Purified your consciousness to remember him. ये सरल हो जाता है जब आदमी ईमानदारी के पथ पर चलने लगता है। बेईमानों के हृदय में या बेईमानों के पथ पर चलने पर यह थोड़ा कठिन होता है।
लेकिन जब आदमी सच्चाई से, ईमानदारी से इस जीवन को जीना चाहता है तो भगवत स्मरण प्रारंभ हो जाता है। सत्य ही उनका नाम है। सत्य को जानना हो तो परमेश्वर है। तो पर सच्चे मार्ग पर जो चलता है, वो तो सत्य को जानने के लिए ही चलता है। सत्य का खोजी होता है। तो उसको जिस घड़ी वो चलने लगता है सत्य सत्य पथ पर तो उसके हृदय में आनंद की किरणें उतरने लगती हैं। आनंद विस्फोटित होने लगता है, आनंद के झरने झरने लगते हैं, आनंद के कमल खिलने लगते हैं। क्यों नहीं? क्यों नहीं खिलेंगे? सत्य का बोल बाला और झूठ का मुँह काला। सत्यमेव जयते, ये वेदों के बहुत लाउडली कहे गए वाक्य हैं कि सत्य की विजय होती है, सत्यमेव जयते। सत्य की विजय होती है, असत्य की नहीं। असत्य डिफीट खाता है, पराजित होता है। सतपथ पर जब आप चलने लगेंगे, तब आप कहीं भी हो, मार्केट प्लेस में हो, बच्चों के साथ हो, दफ्तर में हो, घर में हो, जो भी कुछ कर रहे हो, सो रहे हो, खा रहे हो, नहा रहे हो, पी रहे सदैव भगवान का स्मरण बना रहता है। इसमें आपका परम कल्याण है, परम लाभ है जीवन का। इससे बड़ा सौदा कोई नहीं है। यह सच्चा सौदा है। ये महापुरुषों ने सच्चा सौदा किया है, तब वो महापुरुष कहलाए और भगवान को प्राप्त किया है। आप भी कर सकते हैं सहपरिवार। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमम पुरुषम दिव्यम याति पार्थानुचिंतयन। अरे पार्थ, उस परम पुरुष परमेश्वर का तू चिंतन कर। द्वाविमो पुरुषो लोके क्षरश्च अक्षरेव च क्षरे सर्वाणी भूतानि कूटस्थो अक्षर उच्यते। भगवान ये क्षर और अक्षर से परे हैं, वो परम है, सभी कारणों के कारण है। हे पार्थ, तो उस परम पुरुष का स्मरण कर। अभ्यास, अर्जुन आठ वर्ष का बालक है, गुरु के विद्या करने के लिए गुरु के आश्रम में। सब बालक सो रहे हैं, जितने भी वहाँ अस्त्र विद्या सीखने आए हुए हैं, गुरु के साथ रहते हैं, द्रोणाचार्य जी के साथ। एक दिन गुरु द्रोणाचार्य रात में अर्धरात्रि को उठे लघु शंका के लिए तो उन्होंने देखा कि कोई बालक रात में तीर चला रहा है दीवार पर एक गोला बना करके, और उस गोले के अंदर आठ दस तीर लगे हुए हैं। काफी दूरी से वो बालक अभ्यास कर रहा है। गुरुजी ने पूछा, कौन? मैं हूँ अर्जुन गुरुदेव, आपका शिष्य अर्जुन। अर्जुन, तुम क्या कर रहे हो इस अंधेरे में? अभ्यास गुरुदेव। अभ्यास? अंधेरे में तीर चलाते हो, यह कैसे संभव है? और ये गोले में जो दस बारह तीर लगे हैं, ये क्या तुमने चलाए हैं? बोले जी गुरुदेव। ओ अर्जुन, तुम साधारण धनुर्धर नहीं बनोगे, मेरा आशीर्वाद है तुम्हें, इस पृथ्वी के श्रेष्ठ धनुर्धर तुम कहलाओगे एक दिन। अर्जुन कहलाए, अभ्यास किया। अभ्यास करोगे तो भगवान के Shri चरण कमलों में आपका मन स्थिर हो जाएगा। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना। अभ्यास करोगे तो तुम्हारा मन, चेतसा यानी मन, चित्त, चित्तवृत्तियाँ अन्यत्र नहीं जाएँगे, भटकेंगी नहीं संसार के भोगों में, चिंताओं में, दुखों में, कलेशों में, बीमारियों में, रिश्तेदारियों में, पाखंडों में, इंद्रिय तृप्ति में, क्रोध, काम, लस्ट, ईर्ष्या, बदला लेने की भावना नहीं। ये सदैव आपके विचार, आपकी चित्तवृत्तियाँ Shri कृष्ण के चरण कमलों में लगी रहेंगी। उस श्याम सुंदर के Shri विग्रह का दर्शन करने में लगी रहेंगी, उनका चिंतन, उनकी लीलाओं का कथन, उनके कीर्तन में लगी रहेंगी, उनकी सेवा में लगी रहेंगी। तब आप निसंदेह भगवान के परमधाम गोलोक के वासी बन जाओगे। वहाँ पर तुमको एक आध्यात्मिक शरीर मिलेगा। यहाँ पर ये भौतिक शरीर है, पचास साठ सत्तर साल में फैलने की तैयारी करता है, लेकिन वो स्पिरिचुअल शरीर जब आप इटर्निटी में प्रवेश कर जाएँगे, वैकुंठ में प्रवेश कर जाएँगे, भगवान से प्रेम करके, भगवत भावित बन करके, तब आप परम धाम के वासी बन जाएँगे, भगवान Shri कृष्ण के भक्त।
जहाँ आपकी भावना है, वहीं चले जाएँगे। ये शरीर त्याग करके। कृष्ण भावना भावित है तो कृष्ण जी को प्राप्त कर लोगे। परम धाम को प्राप्त कर लोगे। और एक सुंदर नव यौवनम च, सदैव नव यौवन रहने वाला जिस तत्व की आत्मा है, उस तत्व का पूरा शरीर आपको प्रदान कर दिया जाएगा। इससे बड़ा लाभ क्या होगा? और वहाँ जाने के बाद वापस कभी करोड़ों वर्षों में भी वापस यहाँ भौतिक संसार में वापस शरीर धारण करने नहीं आना पड़ेगा। आप परम मुक्ति को प्राप्त हो जाएँगे। तो ऐसा ही कीजिए, इससे बड़ा लाभ क्या होगा? क्या बड़ी बिल्डिंग बनाना इससे बड़ा लाभ है? या दुनिया का रिचेस्ट आदमी कहलाने इससे बड़ा लाभ है कहलाने में? या इंद्र का पद प्राप्त करने में बड़ा लाभ है? नहीं, इससे बड़ा लाभ कोई नहीं है। ये परम लाभ है। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमम पुरुषम दिव्यम याति पार्थानु चिंतन। पार्थ तो चिंतन कर, विचार कर कि तुझे परम पुरुष मिल जाएँगे यदि तू अभ्यास करेगा तो। अभ्यास, भक्त लोग माला जप करते हैं, भगवान का तिलक निकालते हैं, भगवान के मंदिर जाते हैं, तुलसी उगाते हैं अपने घर में, तुलसी लगाते हैं, भगवान को अपनी रसोई का पहला भाग भगवान को अर्पण करते हैं, तुलसी दल डाल करके प्रणाम करते हैं, दीपक जलाते हैं, अगरबत्ती लगाते हैं, प्रेम बढ़ाते हैं, उनकी शरण में रहते हैं, उनसे रक्षा मांगते हैं, जो कुछ मांगना है उनसे मांगते हैं। बिना मांगे भी भगवान अपने भक्त की सभी उप सभी युक्ति युक्त कामनाएँ पूर्ण कर देते हैं। जो भी जो कामनाएँ भगवान से दूर न करें, उन कामनाओं को भगवान स्वतः दूर करते हैं भक्तों की। जो कामनाएँ भगवान से दूर करती हो, भगवान अपने भक्तों की ऐसी कामनाएँ कभी पूर्ण नहीं करते। भक्त की स्पेशली भक्त की शुद्ध कामनाओं को भगवान तुरंत पूर्ण करते हैं। भगवान को जो वास्तव में जो वस्तु की जरूरत है, भगवान स्वयं आकर दे देते हैं कि लीजिए। ददामी बुद्धि योगम, भगवान बुद्धि भी देते हैं, वस्तु ही क्या, और वो भी ऐसी बुद्धि जिस बुद्धि से उनकी प्राप्ति कर लेता है भक्त। योग क्षेम वहामि हम, किन से मिलाना है, कहां ले जाना है, कब सुलाना है, कब उठाना है, क्या देना है, क्या नहीं देना है, सारी जिम्मेदारी भगवान की हो जाती है जो भगवान की शरण में रहते हैं।
इतने प्रेम करते हैं भगवान, इतना प्रेम उनके हृदय में, तब वो भगवान है, वो सागर है प्रेम के। हम बूंद हैं, वो सागर है प्रेम के। तो बूंद भी अगर सागर की ओर जाना चाहे तो सागर दस कदम आगे, लहरें आगे आती हैं दस कदम कि आ जाओ मेरे पास, आ जाओ मेरे पास। आ, कैसे सागर बोलता है, लहरें आती हैं और वापिस जाती हैं, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। सागर स्वरूप आए हैं भगवान, वो दया के सागर हैं, कृपा के सागर हैं, करुणा के सागर हैं। शरणागत को शरण देते हैं। जब शरण में नहीं जाना चाहे तो कैसे किया जाए। भगवान ने अपना दरवाजा सदैव खुला रखा है। कहिए कि उनके दरवाजे पर गेट किवाड़ नहीं है, सदैव खुला है, सबके लिए खुला है। चांडाल तक को खुला है, वैश्याओं को खुला है, कम बुद्धि वालों को भी खुला है और महान बुद्धिमान है उनको भी खुला है, सबको खुला है, देवताओं को भी खुला है और दुष्टों को भी खुला है। कोई जाना चाहे एक कदम, वो दस कदम चल के आते हैं कि आइए। नहीं नहीं मैं तो दुष्ट हूं, कोई बात नहीं, तुमने एक कदम मेरी ओर उठाया, आइए। क्यों नहीं आते, रुक क्यों गए, आइए। क्योंकि वह हम सबकी बीज प्रदान करने वाली शक्ति है भगवान, हमारे पिता हैं वो। कोई पुत्र जो बिछुड़ गया है, गलत रास्ते पर चला गया है हजारों मील, यदि वो पिता की ओर आना चाहे तो कौन पिता है जो उसको स्वीकार नहीं करेगा। भगवान सबको स्वीकार करते हैं। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्थानुचिन्तयन्। कविं पुराणम अनुशासितारम् अणोरणीया सम अनुस्मरेद यः सर्वस्य धातारम अचिंत्य रूपम आदित्य वर्णम तमसः परस्तात्। कितने सुंदर भगवान की वाणी है। कविम पुराणम, हे अर्जुन, हे पार्थ, वो परमेश्वर परम पुरुष कवि भूत भविष्य वर्तमान के जानने वाले हैं, सबसे परम विद्वान हैं। भगवान ने अपनी ही गुण धर्मों का वर्णन यहाँ किया है। ये कह के कि अर्जुन को कभी मेरी शरण में आ कहते हैं तो कभी अर्जुन को कहते हैं कि परमेश्वर की शरण में जा। यानी किसी भी प्रकार से अर्जुन के मस्तिष्क में ये बात उतरे। भगवान भी कभी सोचते हैं कि ये तो मेरे मित्र हैं, अर्जुन सोचता होगा, और ये बार बार कह रहे हैं कि मेरी शरण में आ, मेरा अंश है। तो कभी कभी भगवान ऐसा भी कहते हैं कि उस परमेश्वर की शरण में जा। परमेश्वर सामने खड़े हैं, लेकिन अर्जुन यानी आत्मा, हम सब किसी भी प्रकार से उस परमेश्वर को समझ जाए तो ही भगवान को ही प्राप्त कर लेते हैं। उस परमेश्वर की शरण में जा कहें तो भी वो ही है, और कहें कि मेरी शरण में आ तो भी वो ही है, नारायण है। कृष्ण स्वयं नारायण है, परम विष्णु है। महाविष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु, ये सब परम विष्णु भगवान Shri कृष्ण के विस्तार हैं। गोविंदम आदि पुरुषम, गोविंद आदि पुरुष हैं, आदि नारायण है, आदि विष्णु है। अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। Shiva के भी कारण वो है, ब्रह्मा के भी कारण वो है, विष्णु के भी कारण वो है, सृष्टि के भी कारण वो है, प्रलय के कारण भी वो है, सभी कारणों के कारण वो है। वो ईश्वर है, वो परम आकर्षण है उनके अंदर, इसलिए उनके भक्तों ने उन्हें कृष्ण कह के पुकारा। जैसे कोई सुंदर बालक को देख करके मुस्लिम औरत कहती हो, हाय अल्लाह कितना सुंदर है, हाय अल्लाह, ये शब्द ही उस आकर्षण के लिए है। वो अल्लाह का मतलब ही आकर्षण है, वो परम आकर्षण है, हाय अल्लाह। या अंग्रेजी वाले कहते हैं ओह गॉड, वो आकर्षण है।
परमेश्वर है, कोई परम शक्ति है, ये सबका उद्गम स्थान है, सब कारणों का कारण है, सब स्रोतों का स्रोत है। हमारे बाबा का भी, हमारे पड़ बाबा का भी, हमारे ब्रह्मा जी का भी स्रोत है, वो परमेश्वर है, कृष्ण है। कविम पुराणम अनुशासितारम अणोर अणियाम सम अनुस्मरेद यह। सर्वस्व धातारम अचिंत्य रूपम आदित्य वर्णम तमसः परस्तात्। वो इस अंधकार से परे है। ना तद भाष्यते सूर्यो न शशांक न पावक। यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परम मम। भगवान जहाँ रहते हैं उन वैकुंठ जगतों में भी, उन धामों में भी और परम धाम में भी कभी अंधकार का नाम निशान नहीं होता। वो तमसः परस्तात्, अंधकार से परे हैं, वो चिन्मय धाम के वासी हैं। वह सूर्य, चंद्रमा, तारे, अग्नि आवश्यकता नहीं है इनकी, वो सदैव स्वप्रकाशित धाम है। अनन्य रंगों से रंग निकल रहे हैं, विस्फोटित हो रहे हैं जिन धामों से। अचिंत्य हो, चिंतन भी नहीं कर सकते हम भौतिक बुद्धि और मन से। ऐसा उनका धाम है, चिन्मय धाम। तमस है परस्तात्। आदित्य वर्णम, सूर्य के समान चमकने वाला, किरणों वाला, सोने जैसे रंग का। सुबह का सूर्य कैसे उदय होता है, पहाड़ जैसा बड़ा रूप लेकर के, सर्दियों में स्पेशली ललाए लिए हुए, जैसे कोई सोने का पहाड़ खड़ा हो। आदित्य वर्ण, उनका धाम आदित्य वर्ण है। उनका स्वयं के अंग मेघ के समान है, नव उदित मेघ बादलों के जैसा उनके अंग प्रत्यंग का रंग है, श्यामला रंग।
कविम पुराणम अनुशासितारम, वो सबके ऊपर शासन करने वाले हैं। वो शासन करता है, वो तमाम देवी देवताओं के ऊपर शासन करते हैं, अनंत ब्रह्मांडों के नियंता है। कोई भी ऐसा व्यक्ति विशेष नहीं जिसके ऊपर उनका शासन नहीं हो, या कोई भी अव्यक्त नहीं जिनके ऊपर उनका शासन नहीं हो। ब्रह्म ज्योति जो अनंत सूर्यों जैसा प्रकाश, उनके भी आधार वही है, श्याम सुंदर है। भागवत गीता में स्वयं उन अपने मुख से कहा है भगवान ने, ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा हम अमृतस्य व्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्य एकांतिकस्य च। ब्रह्मणो यानी ब्रह्म ज्योति, वो ब्रह्म ज्योति का भी आधार मैं हूं। वो अव्यक्त शाश्वत धर्म स्वरूपा जो ब्रह्म ज्योति है उसका आधार मैं हूं। कविम पुराणम, वो पुराण पुरुष हैं, आदि पुरुष हैं, इसलिए पुराण शब्द यहां पर है। अपने गुणधर्म अपने मुख से भगवान अर्जुन को कह रहे हैं, उपदेश कर रहे हैं। कविम पुराणम अनुशासितारम अणोर अणियाम सम अनुस्मरेदय सर्वस्व धातारम अणोर अणोर अणियाम। हमारी आत्मा क्या है? एक बहुत छोटा अणु है, यानी हम स्वयं, हम आत्मा है और एक छोटा सा कण है आत्मा का। आत्मा का स्वरूप शास्त्रों में कहा है, केशाग्रे शतभागस्य शतांश सादृशात्मकः जीवः सूक्ष्म स्वरूपोऽयं संख्यातीतो हि चित्कण। असंख्य आत्माएं।
ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਪਿਛਲੇ 17 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ।